Pakistan और श्रीलंका के आज के मैच में श्रीलंका ने पहले खेलते हुए पाकिस्तान को 344 रन्स का टारगेट दिया, जिसे पाकिस्तान ने 48.2 ओवर्स में चार विकेटों के नुकसान पर पूरा कर लिया और इस तरह पाकिस्तान ने ये मैच सिक्स विकेट से जीत लिया। और इस जीत में सबसे अहम रोल प्ले किया mohammad rizwan और अब्दुल्ला शफीक ने। mohammad rizwan की शानदार बैटिंग की वजह से उनको man of the match award दिया गया। mohammad rizwan ने 121 बॉल्स पर 131 रन स्कोर किए और अब्दुल्ला शफीक ने 103 बॉल्स पर 113 रन स्कोर किए। इन दोनों बैट्समैन की सेंचुरी की वजह से पाकिस्तान इतना बड़ा टारगेट अचीव कर सका और इस तरह पाकिस्तान वर्ल्ड कप में हाईएस्ट रन्स चेस करने वाला पहला मुल्क बन गया है। और इसके अलावा पाकिस्तान ने एक और रिकॉर्ड भी बना दिया। पाकिस्तान आज तक वर्ल्ड कप में श्रीलंका से नहीं हारा और आज का मैच जीतने के बाद ये रिकॉर्ड अभी तक कायम है। आज की जीत में सबसे अहम किरदार अदा किया mohammad rizwan ने, जिन्होंने ज़ख्मी होने के बावजूद मैदान नहीं छोड़ा, डट कर खड़े रहे और पाकिस्तान को जीत से हमकिनार किया। आज के मैच के टॉप स्कोरर mohammad rizwan और अब्दुल्ला शफीक रहे और श्रीलंकन टीम के मेंडिस और सदेरा टॉप स्कोरर रहे। आज के मैच में इन चारों प्लेयर्स ने सेंचुरी स्कोर की। अगर पाकिस्तानी टीम की बॉलिंग की बात की जाए तो हसन अली ने चार खिलाड़ियों को आउट किया, हारिस रऊफ ने दो, जबकि शाहीन आफरीदी, नवाज और शादाब ने एक एक खिलाड़ी को आउट किया। फर्स्ट इनिंग्स की हाइलाइट्स मैं ऑलरेडी आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर आपने पाकिस्तान की बॉलिंग मिस कर दी है तो मेरे चैनल पे विजिट करके वो हाइलाइट्स देख सकते हैं। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को मुबारकबाद देना बिल्कुल मत भूलें और वर्ल्ड कप के तमाम मैचेस की अपडेट्स जानने के लिए मेरा चैनल बेल आइकन के साथ ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए।